जहां एक और इसराइल हमास के भी जंग खतम नहीं हो रही है वहीं कट्टर यहूदी नेता इसे और बढ़काने में लगे है दरसल इसराइली मीडिया ने नेतन यहू सरकार पर एक चोकाने वाला खुलासा कर बड़ा दावा किया है इसके तैट इसराइली सरकार ने कबजे वाले पूरवी यरुशलम में अलग सा मस्जिद पर दावा बोलने वाले यहूदियों को इनाम देने की योजना बनाई है ऐसा पहली बार है जब इसराइली सरकार की ओर से ऐसे कदम उठाए जाने की चर्चा है दावा है कि इसराइली सरकार इलाके में अवेद रूप से बसे यहूदियों को इनाम के तोर पर पैसे बाटेंगी इसराइली नियूज के ए एन के मुताबिक इसराइली हैरिटेज मिनिस्टर अमीचाई अलियाहू ने इसके लिए 2 मिलियन एन आई एक्स यानि लगबग 5 लाग 22,000 डॉलर अलोट करने का अदेश दिया है हैरिटेज मंतराले अलक्सा मस्जिद में बसने वालों के फंडेट टूर के लिए इतामेर बेन गवीर के राष्टी सुरक्षा मंतराले के संपर्क में है खास बात है कि ये खुलासा ऐसे वक्त पर हुआ है जब पुलिस सुरक्षा के बिच अवेद रूप से बसने वाले यहूदियों की ओर से अलक्सा मस्जिद परिसर में लगतर गुस्पैट की कोशिशे हो रही है इसमें इसराइल के राष्टी रक्षा मंतरी बेन गवीर खुद भी कई बार गुस्पैट में शामिल रहे है सोमवार यानि 26 अगस्त को सुरक्षा मंतरी ने ऐसा दावा किया कि बड़ा हंगामा खड़ा हो गया दरसल बेन गवीर ने कहा कि यहूदियों को अलग सामे परातना करने का दिकार है यहूदियों और मुसल्मानों के लिए समान कानून है वे ऐसा कर सकते हैं वे यहाँ पर एक परातना सल को बनाएंगे विवाद बरतादे कि इसराइल के प्रधार मंतरी कारयाले ने एक ब्यान जारी कर स्थिती को साफ किया जिसमें कहा गया कि टेंपल माउंट पर यता स्थिती में कोई बदलाव नहीं हुआ है बतादे कि पीते दिनों भी इस पर विवाद छिड़ा था अगस्त महीने में बेंगविर ने हजारों यहूदी निवासियों के साथ मस्जित के परिसर पर धावा बोल दिया था इस दोरान बेंगविर ने कथित तोर पर अलकसा मस्जित को टेंपल माउंट कैकर संबोधित किया था साथ ही कहा था कि उस पर इस्राइली संपरभूता और अधिकार लागू करने में महत्रपुन प्रगती हुई है हमारी नीती यहां यहूदी प्रातना के नुमती देना है इस दोरान कई यहूदियों ने तो मस्जिद परिसर में प्रातना तक कर डाली थी खेर ताजा मामले पर मुस्लिम देशों के संगठन ने भी तीखी परतिकरिया दे कर इस्राइल को घेरा है इस्लामिक संगठन ने बेन गवीर के ब्यानों के साथ साथ बसने वाले समूहों और इस्राइली मंत्रियों की ओर से मस्जिद परिसर में हो रही गुस्पैट की निंदा की OIC ने कहा कि वे इन कार्यों को इसराइल की और से पवित्र स्थानों की पवित्रता और पूजा की सोतंतरता का लगात और उलंगन मानता है साथ ही ये जिनेवा कन्वेंशन और अंतराष्टी कानूनों की भी अवेलना है इसराइल के पास अलकुद्स शहर को यहुदी कोशित करने के लिए उठाए फैसलों का कानूनी अधार नहीं है वहीं अंतराष्टी कानून और अंतराष्टी वैदता के प्रस्तावों के तहट इसे शुन्ने मानता है मालूम हो कि अलक्सा मस्जिद में साल 1967 से ही यतस्तिती बरकरार है दरसल इसराइल और जॉर्डन के बीच एक समझोता हुआ था इसके तहट पवित्र परिसर में गैर मुस्लिम पूजा पर पूरी तरह से रोग का प्रावधान है अलक्सा मस्जिद को इसलाम का तीसरा सबसे पवित्र स्थल और फिलिस्तिनी राष्टिय पहचान का प्रतीक माना जाता है क्योंकि मस्जिद परिसर में डॉम ओफ दा रोग भी शामिल है हाला कि साल 2003 में इसराइल ने इसलामिक वफ की मजूरी लिये बिना इलाके में बसने वाले लोगों को अलक्सा मस्जिद में परवेश करने की अनुमती दी थी जिसने लगातार इन गुस्पैटों को खतम करने का आवान किया है कि साल है